दोस्तों, Uttar Pradesh में Mayawati ने एक बार फिर अपनी एक नई लिस्ट जारी कर दी है। ये अब तक Mayawati की बारहवीं लिस्ट है, यानी इसके पहले Mayawati ग्यारह लिस्टें निकाल चुकी हैं। और इस लिस्ट में रोचक क्या है? इस लिस्ट में रोचक है वाराणसी। दोस्तों, जो बारहवीं सूची आई है इसमें पांच प्रत्याशियों के नाम हैं और वाराणसी में Mayawati ने तीसरी बार अपना प्रत्याशी बदल दिया है। सबसे पहले हम आपको बता देते हैं कि इनमें पांच सीटें वो कौन-कौन सी हैं जहां पर प्रत्याशी उतारे गए हैं। उनमें से सीट है प्रयागराज, यानी कि इलाहाबाद की जो सीट है वहां पर रमेश सिंह पटेल, श्रावस्ती में मोइनुद्दीन अहमद खान, भदोही में हरिशंकर सिंह, वाराणसी में अतहर जमाल लारी और बांसगांव में डॉक्टर राम समुझ, इनको टिकट दिया गया है। और इसके पहले जो ग्यारहवीं लिस्ट आई थी जिसमें छह नाम थे, उसमें गोंडा से सौरभ मिश्रा, डुमरियागंज से मोहम्मद नदीम मिर्जा, कैसरगंज यानी ब्रजभूषण सिंह के बेटे करण भूषण जहां से चुनाव लड़ रहे हैं उस सीट पर नरेंद्र पांडे, संत कबीर नगर में नदीम अशरफ, बाराबंकी यानी कि जो सुरक्षित सीट है बाराबंकी वहां पर शिव कुमार दोहरे, आजमगढ़ में मशहूद अहमद, इनमें इन प्रत्याशियों को टिकट दिए गए हैं। अगर बात आजमगढ़ की करें तो आजमगढ़ में भी Mayawati ने बीस दिन में तीसरी बार प्रत्याशी बदला है। पहले भीम राजभर को टिकट दिया, फिर सबीहा अंसारी का टिकट हुआ और उसके बाद अब मशहूद अहमद, इनको टिकट दिया गया है। दोस्तों दोस्तों अगर देखा जाए तो Mayawati ने अब, अब जो Mayawati ने जो सूची जारी की है उसमें Mayawati ने सभी सीटों पर लगभग लगभग अपनी तस्वीर पूरी तरीके से साफ कर दी है। और एक और टिकट इन्होंने दिया है, वो बलरामपुर जिले में गैसड़ी एक विधानसभा है जहां उपचुनाव होना है, वहां पर मोहम्मद हारिस खान, मोहम्मद हारिस खान को Mayawati ने टिकट दिया है। यानी Uttar Pradesh में वो Mayawati जिन्होंने अकेले सभी सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान किया था, उन्होंने लगभग सभी सीटों पर अपने प्रत्याशियों के नाम साफ कर दिए हैं। आजमगढ़ और वाराणसी ये दो सीटें ऐसी हैं जहां Mayawati ने बार-बार प्रत्याशी बदले हैं। और अब जो तस्वीर है उसके मुताबिक हम आपको बता दें कि वाराणसी की सीट पर अतहर जमाल लारी चुनाव लड़ रहे हैं और आजमगढ़ की सीट पर, आजमगढ़ की जो सीट है वहां मशहूद अहमद, यानी इन दोनों सीटों पर Mayawati ने मुस्लिम प्रत्याशियों को टिकट दिया है। अब दोस्तों, Mayawati Uttar Pradesh में इस बार का जो चुनाव है वो अकेले लड़ रही हैं। पिछला चुनाव उन्होंने समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन में लड़ा था, उस गठबंधन का Mayawati को फायदा हुआ, Mayawati की पार्टी दस सीटें जीती, दस सीटों पर Mayawati के सांसद बने। दो हज़ार चौदह में Mayawati शून्य पर अटक गई थी। दो हज़ार चौबीस का परिणाम क्या होगा ये चार जून को पता चलेगा, लेकिन फिलहाल Mayawati के सभी प्रत्याशियों की तस्वीर पूरी तरीके से साफ है। Mayawati के भतीजे आकाश आनंद लगातार रैलियां कर रहे हैं, लगातार लोगों के बीच जा रहे हैं और Mayawati को ऐसा लगता है कि इस बार भी वो दो हज़ार सात का जो उनका फॉर्मूला था ब्राह्मण, दलित और मुस्लिम का, उस फॉर्मूले पर काम करके वो इस बार भी कई सीटों पर चौंकाने वाले फैसले दे सकती हैं। हालांकि अब यह देखना होगा कि Mayawati के ये तमाम प्रत्याशी कहां समीकरण बिगाड़ते हैं, कहां समीकरण बनाते हैं और कितनी सीटों पर Mayawati की पार्टी चुनाव जीतने जा रही है।